गुड इवनिंग दोस्तों, हम पढ़ रहे थे क्लास 10th के ज्योग्राफी सेशन से Agriculture चैप्टर। इसके अंदर प्रीवियसली हमने तीन लेक्चर देखे हैं जिसमें हमने Agriculture होता क्या है, Agriculture का इंपॉर्टेंस क्या है और Agriculture के अंदर जो हार्वेस्ट है उसको कितने पार्ट्स में हमने डिवाइड किया है, फार्मिंग को बेसिकली वो हमने देखा। अब आज के लेक्चर में हम सीजन के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो Agriculture है उसके कितने सीजन्स हैं, मतलब किन बेसिस पे क्रॉपिंग्स को डिवाइड किया गया है। तो करते हैं शुरू और डिस्कस करते हैं इस छोटे से लेक्चर को। आज ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं करेंगे, हाँ रबी खरीफ एंड जायद क्रॉप के ऊपर डिस्कस करेंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है, एक क्वेश्चन तो एमसीक्यूज में पूछा ही जाता है, पूछ लेता है कि भैया ये हार्वेस्ट दी हुई है, नाम दे दिया और पूछ लिया आपसे कि ये बताओ कि ये रबी क्रॉप है कि खरीफ क्रॉप है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को हमें एक आज के लेक्चर में पढ़ना है, समझना है। तो पहले तो समझते हैं क्या Cropping Season। तो हमारे यहाँ पर Cropping Season तीन है, थ्री Cropping Season, रबी, खरीफ एंड जायद। कुछ बच्चे इसको राबी भी कहते हैं, तो ठीक है, जैसे तुम्हें ठीक लगे बोल लीजिएगा, राबी बोल दो, खरीफ बोल दो या जायद बोल दो, ठीक है। तो थ्री Cropping Season है, इनके अंदर क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, इनका क्या-क्या इंपॉर्टेंसेस है, इन सबको डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में। देखिए इतना लंबा कुछ आपको याद करने की ज़रूरत है नहीं, I will try कि मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें से बता दूं, ठीक है। देखो भाई, पहली चीज़ तो सुनो, ये जो रबी क्रॉप है इसको हम विंटर क्रॉप कहते हैं, जो खरीफ क्रॉप है इसको हम रेनी क्रॉप कहते हैं, और जो जायद है बेसिकली ये समर क्रॉप टू सीजन्स के बीच में आता है। अब समझना क्या है सीन। रबी क्रॉप कब से कब तक, इसको क्यों विंटर क्रॉप कहते हैं, क्योंकि ये विंटर में बोई जाती है, इसका सोइंग टाइम जो है वो है विंटर, इसलिए इसको विंटर क्रॉप कहते हैं। खरीफ क्रॉप का सीन सेम ऐसा ही है, ये मॉनसून में बोई जाती है, बरसात के टाइम में बोई जाती है, इसको रेनी क्रॉप इसलिए कहा जाता है। और वो वाला समर में, जायद क्या है, समर के दौरान, हर बहुत ही शॉर्ट आप कह सकते हो, बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए होता है, that is why इसको, अ, आप कह सकते हो टू सीजन के बीच में, या फिर समर क्रॉप क्योंकि ये समर ड्यूरेशन में बोई जाती है। अच्छा, क्वेश्चन ऐसे भी आ जाएगा, ऐसे भी आपको याद करना पड़ सकता है। इसका सोइंग टाइम क्या है और हार्वेस्टिंग टाइम क्या है। तो देखिए सोइंग टाइम तो है अक्टूबर टू दिसंबर, दिसंबर अक्टूबर से दिसंबर के बीच में कभी भी बो दिया जाएगा और इसको काट लिया जाएगा समर में, मतलब अप्रैल से जून के बीच में, ठीक है, यहां तक याद रहेगा। अच्छा, मॉनसून वाले में क्या, मॉनसून के दौरान मतलब जून जुलाई जब मॉनसून स्टार्ट हो जाता है तब बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में काट लिया जाता है, ठीक है।
इसके बाद में थोड़ा टाइम दिया जाता है और फिर वापस से राबी क्रॉप आ जाता है। अब इधर अगर अपन चलते हैं तो देखो क्या है, ये अप्रैल के अंदर इसको लगभग बोया जाता है और जून के आसपास इसको काट लिया जाता है। बहुत ही छोटे टाइम स्पेन के लिए इसको इंपॉर्टेंस दी जाती है, हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट जायद वाला नहीं है। तो आपको खरीफ और क्या याद रखना है, राबी, ठीक है। क्या क्या बोला हमने, हमने बोला विंटर के अंदर इसको बोया जाएगा, समर में काटा जाएगा, मॉनसून में बोया जाएगा और विंटर स्टार्ट होने से पहले काट लिया जाएगा, और ये समर के अंदर ही बोया जाएगा, समर के अंदर ही काट लिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में राबी क्रॉप में क्या आता है, वीट आता है, बार्ले आता है, पीज आते हैं, ग्राम्स आते हैं, मस्टर्ड आता है। ये इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है जिनको इंडिविजुअल हमें आगे पढ़ना है। जबकि खरीफ क्रॉप में पैडी आता है, मेज आता है, ज्वार आता है, बाजरा आता है, तूर आता है, मूंग, उड़द, ये सारी जो पल्सेज होती हैं वो सारी इसमें काउंट की जाती है। और जायद के अंदर क्या करते हैं भाई, सिंपल सी बात है, जायद के अंदर जो सैलेड वाली होते हैं ना मैक्सिमम वो आती हैं चीज़ें, और जैसे कुकुम्बर आ गया आपका, वाटरमेलन आ गया, वो सारी चीज़ें। इनको कहाँ कहाँ पर ज़्यादा हार्वेस्ट किया जाता है, तो पंजाब, हरियाणा, एचपी, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, ये वो सिटीज़ हैं जहाँ पे रबी सीज़न ज़्यादा किया जाता है। आसाम, वेस्ट बंगाल, कोस्टल रीजन्स जैसे उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, महाराष्ट्र, इन जगहों पर खरीफ क्रॉप को ज़्यादा ग्रो किया जाता है। अच्छा, और अगर जायद की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया समर सीज़न है, समर क्रॉप है, तो इस दौरान मेजरली ये सारी जो चीज़ें होती हैं ये ऑल ओवर द इंडिया, या फिर आप ऐसे कह सकते हो जहाँ पे रिवर्स, पानी का फ्लो हो, पानी मिले अच्छा, क्योंकि देखो जितनी भी आप इसमें गौर करोगे, ये जितनी भी वेजिटेबल्स हैं, जितने भी आपके पास में फ्रूट्स हैं, तो ऐसे कंडीशन में ये काफ़ी ज़्यादा जूसी होते हैं। जूसी होते हैं इसका मतलब इनके अंदर पानी की अवेलेबिलिटी ज़्यादा होना ज़रूरी है। और समर के अंदर हम जैसे वाटरमेलन मिलता है, अब समर में मिलता है हमें, इसका मतलब वो बना हुआ होगा, मतलब वाटरस है अगर वो, तो ऐसी कंडीशन में जूसी है अगर वो, तो इसके अंदर ये कह सकते हो आप कि उसको पानी भरपूर मिला हुआ होगा। तो मैक्सिमम जहाँ पर रिवर कैनल्स हैं, जहां पर रिवर चैनल्स हैं, वहां पर इस तरह की जो क्रॉप होती है वो हमें देखने को मिलती है, ठीक है। यहां तक तो समझ में आ गया होगा, ज़्यादा कुछ था नहीं, तीन ही पॉइंट पढ़ेंगे अपन, ज़्यादा इसमें पढ़ने का है नहीं सेंस, आप इसको समझ लेना एक चीज़ बस। कई बार बच्चों का क्वेश्चन होता है, डाउट होता है उनको कि याद नहीं रहती चीज़ें, ठीक है, तो कैसे क्या करें इसको कि याद रह जाए। अच्छा सुनिए, मैंने कहा वीट, सिंपल सी बात है, बरसात शुरू होने से पहले जिन क्रॉप्स को काट लिया जाएगा वो राबी में आएंगे। <clears throat> वीट है, वीट जब हमें मिलता है तो क्या उसमें मॉइस्चर होता है कि वो सूखा होता है? तो आप कहोगे सर उसमें मॉइस्चर नहीं होता, वो सूखा होता है। अच्छा, तो सोचो अगर मैं वीट की बात कर रहा हूं तो अगर उसमें मॉइस्चर नहीं है, इसका मतलब है बरसात नहीं होगी, पानी नहीं होगा, सूख चुका होगा। सूखेगा कब? जब गर्मियां पड़ रही होगी। तो इसका मतलब अप्रैल से जुलाई में उसको काट लिया जाएगा। लेकिन जब बोया जाएगा तो आपने अगर देखा होगा, धान देखा होगा, तो उसमें आप देखेंगे कि जो गेहूं होता है वो हरे रंग का होता है, मतलब उसमें गेहूं का जो कवरिंग होता है वो ग्रीन होता है। उस टाइम पर उसको भरपूर पानी मिल रहा होता है। ऐसी कंडीशन में आप ये कह सकते हो कि शुरुआती दौर में तो वहां पर सॉइल के अंदर मॉइस्चर अवेलेबल होगा, मतलब विंटर वाला टाइम होगा, लेकिन जैसे जैसे वो क्रॉप पक चुकी होगी उससे मॉइस्चर गायब होना ज़रूरी है। ठीक है, तो इस तरह से भी इसको याद कर सकते हो। मोस्ट प्रोबेबली आपको अगर याद नहीं होता है तो हमने छोटा सा काम किया है कि आपको ट्रिक्स के थ्रू इसको मैं याद करवा दूं। कोशिश तो यही है और आप जान जाओ, क्योंकि इससे क्वेश्चन यही बनेगा कि कौन सी क्रॉप किस सीजन से रिलेट करती है। तो मैंने कोशिश की है आपको ये चीज़ समझ में आ जाए। करें शुरू, तो देखते हैं। सबसे पहले रबी क्रॉप या राबी क्रॉप, इसके बारे में सीन क्या है तुम जानते हो, ये विंटर क्रॉप कहलाती है। अब विंटर क्रॉप का मतलब हो गया कि इसका जो जोन होगा इसको विंटर में तो बोया जाएगा, मतलब अक्टूबर में बोया जाएगा, अक्टूबर टू नवंबर इसको बोया जाएगा, दिसंबर भी हो सकता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में बोया जाएगा और काट लिया जाएगा कब? काट लिया जाएगा अप्रैल मार्च में, अप्रैल मई के आसपास इसको काट लिया जाएगा। इसमें इसको याद करने के लिए मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पर आपको कुछ एक सेंटेंस दे दिया है, got P W B dot com, got P W B dot com, याद रहेगा। Got P W D P W B dot com मतलब G for gram, O for oats, T for tomato, फिर P W B, P for potato, W for wheat, और यहां पर थोड़ा सा बी कर लेना आप, बी फॉर बार्ले। ये वाला जो ब्लॉग है ना, ये वाला थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से, ठीक है। G for gram, O for oats, T for tomato, P for potato, W for wheat and B for barley, ठीक है। आगे आ जाओ, कॉम है तो कॉम के अंदर आ जाएगा चिकपी। चिकपी मतलब होता है चना, वो होता है ना काबुली चना जिसको कहते हैं अपन, तो चना, ठीक है। O for onion, M for mustard, ये वाले में से मस्टर्ड पूछा जाता है कई बार, ठीक है। मस्टर्ड किसका पार्ट है तो आपको बताना है रबी का, ठीक है, या राबी का। देखिए तो क्या याद रहा आपको, आपको याद करना है बहुत ही सिंपल सा concept, and that is got P W B dot com. यहां तक कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, नहीं होनी चाहिए। अच्छा, खरीफ क्रॉप की बात करें तो खरीफ क्रॉप का भी कुछ सीन ऐसा ही है। खरीफ क्रॉप में सबसे पहले बीजेपी का जीएसटी, सीएम आर, सीएम जो है ना, कौन, आरएम, आरएम कुछ भी जो नाम रख लेंगे, राम मनोहर लोहिया रख देते हैं। तो बीजेपी, जीएसटी, सीएम राम मनोहर लोहिया, ठीक है, सीएम राम मनोहर लोहिया। अब देखो इसमें ये वाला जो ब्लॉग है ये थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये वाला सबसे पहले क्या है, बाजरा। अच्छा अच्छा, आपने सर ये तो बताया नहीं इसको बोया कब जाएगा, तो बहुत ही सिंपल है, अभी पढ़ के आए हैं अपन कि इसको क्या कहते हैं हम, रेनी सीजन के अंदर या रेनी क्रॉप्स भी कहते हैं, है ना। तो रेनी वाला सीन क्या है, बोया कब जाएगा, तो ऑब्वियसली या तो वो होगा जून, ठीक है, या फिर क्या होगा जुलाई। अब भाई एक बात तो तुम समझ चुके हो, अब वहां पर क्या कर रहे थे अपन, इसको इसको हम अक्टूबर नवंबर में बो रहे थे, इसका मतलब इसको हमें उसके पहले काटना पड़ेगा। तो सितंबर में इसको क्या कर लेंगे अपन, सितंबर में इसको काट चुके होंगे, सितंबर, सितंबर में अक्टूबर में, है ना, इसको काट चुके होंगे। सितंबर में काटा है तो वो नवंबर अक्टूबर में बोया जाएगा। अब इसमें सुनो, ये वाला ब्लॉक जैसे मैंने आपको बताया कि थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो बीजेपी से क्या बना, बी फॉर बाजरा बना, जे फॉर ज्वार बना, पी फॉर पल्सेस बना। यहां तक समझ में आया, कोई प्रॉब्लम है? नहीं है, अच्छी बात। ये वाला ब्लॉग इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें कॉटन आ रहा है, कॉटन के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो कॉटन कौन सा क्रॉप है, खरीफ क्रॉप। अच्छा, एक और चीज याद रखें आप, एक और चीज याद रखिएगा, बताता हूं अभी। मेज और सोयाबीन, ठीक है, मेज और सोयाबीन, कॉटन ऐसा होता है <clears throat> देखो, है ना, मतलब उसके छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं। तो कॉटन का सीन क्या है, मैंने क्या कहा इसका, खरीफ क्रॉप का कैसे याद रख सकते हो आप, ये भी सोचना। खरीफ क्रॉप, इसने बोला कि बोते टाइम इसके अंदर क्या चाहिए, पानी चाहिए, और जब ये कंप्लीट हो जाए तो वो सूखा हुआ होना चाहिए, ठीक है। तो कॉटन किस में आएगा, इसमें। तो कॉटन के लास्ट में क्या मिलता है हमें, कॉटन बॉल मिलता है, तो किसका पार्ट हो जाता है, खरीफ का। सोयाबीन के साथ भी ऐसा ही है, मेज के साथ भी ऐसा ही है। अच्छा, ये आ जाता है अपने पास में इंपॉर्टेंट क्रॉप का एक और ब्लॉक जिसमें आता है राइस। देखो इस चैप्टर में से, Agriculture वाले चैप्टर में से दो क्रॉप तो सबसे ज्यादा सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक तो है आपका राइस और दूसरा है आपका वीट। ये क्वेश्चन मैप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, डिटेल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मिलेट्स, राइस किसका पार्ट है, खरीफ क्रॉप का। अच्छा, यहां तक कोई प्रॉब्लम है मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए। अभी रिपीट करवा रहा हूं इसको, एक बार फिर से देखना जरूरी था आपको ये चीज़ अच्छे समझना, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा रिवीजन भी कराना है इस चीज़ का, क्योंकि लेक्चर आज वाला तो छोटा ही है, एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन है, एक छोटा सा डिस्कशन है over the Cropping Seasons, but उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वन मार्क क्वेश्चन के अंदर अपने पास से गलती ना हो, इस चीज़ को सीखना है। तो क्रॉपिंग सीजन के अंदर हमने इसको एक तो बनाया था रबी, एक बनाया था खरीफ और एक बनाया था जायद। जायद वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसके ऊपर, इसलिए मैंने ज़्यादा डिस्कशन नहीं किया। अच्छा, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, लेट्स सी. मैंने फिर बोला आपको ये वाली चीज़ इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लेना, और ये वाली इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम इस चीज़ से हमारे जो क्वेश्चंस बनेंगे वो सॉल्व हो जाएंगे। एक चीज़ ये पूछ लिया जाता है और एक ये पूछ लिया जाता है, इनको भी याद करने की कोशिश करते हैं। पहले तो देख लीजिए, इसको विंटर क्रॉप कहते हैं क्योंकि ये विंटर में होती है।
हमने क्या बोला इसके लिए? हमने ऊपर क्या बोला था? बोला था गॉट, अच्छा उसको नीचे बता दूंगा, कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी चलो लिख लेते हैं, got P W B dot com. ठीक है, चलो got P W B dot com क्या है? Wheat, barley, peas, gram, mustards, ये क्या है? ये सारे के सारे किसका पार्ट है? रबी का। इसमें वीट बहुत बार पूछा जाता है, तुम जानते हो इसको। कहां कहां? पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश। अभी तक क्या चल रहा है? Northern plains. Jammu and Kashmir Himachal range, Uttarakhand Himachal range, UP plains. इसका मतलब आपके नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया में और साथ ही साथ जो आपका सेंट्रल इंडिया है वहां पर आपको मिलेगा ज्यादा रबी सीजन। इसका मतलब जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं वहां पे रबी सीजन, क्योंकि पानी मिलता है वहां ज्यादा। अच्छा, और आ जाओ दूसरा खरीफ सीजन पे आ जाओ। पैडीज, पैडी वहां मिलेगा जहां पे पानी भरपूर मात्रा में उपलब्ध रहे पहले से। पैडी मतलब वो देखोगे ना, पानी भरा हुआ रहता है, किसान खेती कर रहा होता है। पैडी बेसिकली अपने राइस के लिए कहा गया है। मेज, ज्वार, बाजरा, तूर, ये सारी मतलब तूर, उर, अरहर जिसको कहते हैं, मूंग, उड़द, कॉटन, जूट, ग्राउंडनट्स, सोयाबीन, ये सारे इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं। इसके लिए भी हमने क्या किया अभी? इसके लिए भी हमने बीजेपी पढ़ा, बीजेपी पढ़ा, बीजेपी के बाद में क्या पढ़ा हमने? हमने बीजेपी के बाद में जीएसटी पढ़ा, जीएसटी के साथ में हमने क्या लगाया? सीएम लगाया। सीएम कौन से थे? सीएम थे हमारे राम मनोहर जी। ठीक है, ऐसे मान लिया हमने। ठीक है, ये वाला एक शॉर्ट ट्रिक था, इसके थ्रू हमने किया। कहाँ का मिलता है? जहां पे पानी होगा, कोस्टल एरियाज सबसे इंपॉर्टेंटली। आसाम बहुत भरपूर पानी, वेस्ट बंगाल पानी ही पानी, कोस्टल रीजन जैसे उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला एंड महाराष्ट्र, ये वो वाले एरियाज हैं जहां पर खरीफ क्रॉप काफी अच्छे से मिलती है हमारे पास। आगे आ जाइए, इनके बारे में भी आपसे पूछ सकता है तो आप याद रखना, आप यहां पर या तो फुडर क्रॉप कहेंगे या वेजिटेबल कहेंगे, और वहां पर जहां पर रिवर अपने साथ में चैनल्स बनाती है वहां पर मिलती है जायद। अच्छा, availability of precipitation during the winter months help in the growth of rabi season. जो प्रेसिपिटेशन होता है वो विंटर सीजन के दौरान इस रबी क्रॉप को ग्रो करने में मदद करता है। यहां पर इस दौरान हुई बरसात इस क्रॉप को ग्रो करने में मदद करती है। वैसे तो मावठ जानते होंगे ना तुम, विंटर के अंदर हो रही बरसात को मावठ कहा जाता है। क्वेश्चन आ जाता है, याद रखें। Paddy has of late become an important crop of Punjab and Haryana. आगे चल करके H Y V seeds, green revolution, हालांकि ग्रीन रेवोल्यूशन का इंपैक्ट इस पे ज्यादा पड़ा है, लेकिन आगे चल के पंजाब और हरियाणा के जो प्रॉस्परस फार्मर्स थे उन्होंने खरीफ क्रॉप को भी ग्रो करना शुरू कर दिया था। Now they have, uh, their importance as well. आज इनके अंदर इनकी इंपॉर्टेंस भी है। यहाँ पर मेजर प्रोडक्शन स्टेट्स अगर अपन बात करें तो वहां होगी जहां पे इरिगेशन फैसिलिटी सबसे ज़्यादा अच्छी होती है। इरिगेशन वही पानी अवेलेबल होगा जहाँ पे मैंने अभी भी क्लियर किया था कि क्योंकि यहाँ पर मिलने वाले जितने भी आ, हमारे यहाँ पे प्रोडक्ट्स हैं ऑल सच क्रॉप्स वो काफ़ी जूसी होती है वाटरस होती है दैट इज़ वाई यहाँ पर इरिगेशन फैसिलिटी जहाँ जहाँ अच्छी होगी वहाँ वहाँ इनको ग्रो किया जा सकता है। अगर इन जगहों पर भी आपकी इरिगेशन फैसिलिटीज अच्छी है तो you may grow zaid crop there as well. Green revolution का इंपैक्ट सबसे ज़्यादा इन्हीं क्रॉप पे पड़ा है और इन एरियाज में भी कुछ ड्यूरिंग सच रीजन कुछ टाइम ड्यूरेशन में यहाँ पर खरीफ क्रॉप को भी क्या किया है, काफ़ी अच्छे से ग्रो किया गया है। ओके, आगे देखिए, शॉर्ट ट्रिक याद रखना पड़ेगा, got P W B dot com as well as BJP G S T C Ms R M, इसके थ्रू आप इन क्रॉप्स को याद कर सकते हैं। हो जाएगा ना, कोई बड़ी बात तो है नहीं। अच्छा, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है, अब हम individually one by one crops के बारे में बात करेंगे। Individual one by one in crops के बारे में जब हम बात करेंगे तो we will came to know कि कौन सी क्रॉप कौन सी होती है। जैसे मेजरली मेजर क्रॉप्स को डिवीजन किया गया है या तो फूड क्रॉप में, या फिर किया गया है कैश क्रॉप में, या फिर किया गया है प्लांटेशन क्रॉप में। ठीक है, जैसे फूड क्रॉप में वीट, हमारे यहाँ पे जो फूड सबसे ज़्यादा खाया जाता है, फूड की फॉर्म में लिया जाता है, जैसे वीट हो गया, राइस हो गया, ठीक है, या मिलेट्स हो गए। तो फूड क्रॉप्स, कैश क्रॉप जिसको बेचने पर तुरंत पैसा मिल जाए, जैसे कॉटन, जूट। फिर प्लांटेशन क्रॉप जो प्लांट्स के फॉर्म में हमें मिलती है, जैसे टॉप, जैसे कॉफ़ी एंड टी। ठीक है, तो इनको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। वन बाय वन इन सारे पॉइंट्स को हमें देखते चलना है, हमें कोशिश करनी है इन सारी क्रॉप्स को समझने। मैप के बाद अगर मैं बात करूं पिछले साल वाला सीन, तो उस टाइम तो क्या कहा, ऐसा बोला गया कि आपको वीट पढ़ना है और राइस पढ़ना है, उससे ही क्वेश्चन आ जाएगा। और लेकिन इस साल के अंदर अभी तक कुछ ऐसा डिक्लेरेशन नहीं है, और तुम्हें तो वैसे भी NTSE के लिए पढ़ना है तो पूरे क्रॉप्स को पढ़ना पड़ेगा। सारी क्रॉप्स पढ़ेंगे one by one next lecture में। एक एक क्रॉप को शुरुआत करेंगे, पहले वीट लेंगे, फिर उसके बाद में आपके राइस लेंगे, है ना, उनके बाद में इनको डिटेल में समझते हुए चलेंगे, जिससे कि हमारे सारे क्वेश्चन बन सकें। पढ़ना है अच्छे से, कोई प्रॉब्लम आती है तो पूछना है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और डिस्कस करते हैं इसके आगे। Thank you so much.